नमश्वार दोस्वों आप शुबी का बहुत बहुत श्वागते दोस्वों आप शुबी को बता दे कि या फिर आपके घर परिवार के पीछे लग गई है या चूडेल जिया दोस्वों आप शुबी को बता दे कि शुमे रहते हो जाएं शावधान वरना ये आपके घर को भी बरबाद करशकता है ये दोस्तों हम आप शुबी को बता दे कि आने वाले शुमे में अब इनका खेल खत्म होने वाले हैं तो दोस्तों आज को यह विडियो आप शुबी के लिए बहुत ज़्यादा महत्पून और बहुत ज़्यादा भागी शाली रहने वाली है तो दोस्तों आप इने बिल्कुल भी मिशना करें और सुरूस लेकर अंत तक जरूर देखिएगा यह दोस्तों आप शुबी को बता दे कि व्यक्ति जब अपने जुनकाल में आगे बढ़ने लगते हैं लोगों से अलग करने लगते हैं जब आप अपने जुनकाल में आगे बढ़ने लगते हैं तो दोस्तों लोग आपसे कही ने कही जरूर जलते हैं और इतनी हद तक जलते हैं इतने हद तक आपको नीचे गिराने का प्रयाश करते हैं कि कह नहीं शकते और दोसों उसके बाद वो लोग जब कुछ कर नहीं पाते तो तांतरिक विद्याओं का इस्तुमाल करते हैं पिछले कई दिनों शे आपने देखा है कि आपके कारे बनते बनते बिगड़ रहे हैं, जिन कारियों में आपको मन लगता था, उन कारियों में भी आपको मन लही नगने लगा है, तो दोस्तों आज की इस वीडियो को आप अंत तक दिखिएगा, कि दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि केशे आप इनकी पहचान कर सकते हैं शाते केशे आप इनसे बच सकते हैं इनको पने जिनकाल से केशे बाहर निकाल सकते हैं दोष्टोष्यज लए करते हैं सबसे पहि像 करेंगे कि आपके ओपर 나올 Sax है यह ने कोؤी चुड़ा लगी है जा रहा है जे दोसून दोस् thinly को बदा दे कि जब व्यक्ति के जुनकाल में यह सी गटनाई होती है तो दोसूं उनकी को में सबसे पहले सोचने की स्थमता चरी जाती है में एक त्चस्था स्वसमत सोच कि दोसू, उनके जुब झुलकाल में किसी और का ही शाया है, जो कि वाह शुमीं परभाव डालते हैं, शाथी आपको बता दें कि एशे समय में व्यक्ती बहुत यहदा परिशान होने के शाय साथ कुछ ऐसे गलतकार भी करते हैं, जो कि उनके लिए बहुत यहादा नुक्षा पर अध्यान नहीं देते हैं तो दोस्तों यह में आप शबी को जो घर के बुड़े पुजरुग हैं जो बड़ो आदमें उन्हें यह बात शमय ना चाहिए कि उनके परिवार के पीछे किसी का शाया तो जरूर है तभी दोस्तों ऐसी गठनाई हुई है ऐसे कि दिये कलाप हो नहीं है रिपोर्ट तो बिल्कुल ही अच्छे आने लगते हैं तो दोस्तों इनशे भी आपको चूप नहीं रहना है आपको समझना है कि किसी का तो शाया आपके घर परिवार पर है तभी तो परिवार में इतनी किलत सी हो गई है का हसता खेलता परिवार का खुजयों में परिवार इतना चुप सा हो गया है किसी का आज पास में जगड़ा होने लगता है मन बहुत ज़्यदा वश में प्रिशान होता है जब शात बेठने वाला व्यक्ति भी आपके शात ने रहते यह दोस्तों तो इसे में आपको इन बातों के अध्यान रखना है तो दोस्तों बहुत लोगा किसी जो एंपर शाहरा लेना है जो की तान्तरिक बिद्ध्यान जानते हैं जो कि ततरी बिद्याओं को वाश में करते हैं यह दोस्तों अगर आप अभी शाहरा उठा हे तो यहीं ही चीज किरियाएं कर सकते हैं आखिर उनका क्या भीगड़ा है जो आपके उपर एश्यत तांत्रिक विद्याएं करते हैं बहुत चोड़ देते हैं यह कहें तो किसी का साय आपके पीछे लगा देते हैं तो दोस्टों यह बात आपको गौर करना चाहिए कि कौन सा वेक्ति आपके शा पिछले समय में आपके पास कुछ भी नहीं था तब लोग आपसे बहुत ज़्यादा जलते थे लेकर दोस्टों आज के दौर में भगवान के अशिरबाश्य आप शिर्बाश्य में बहुत शारी चीज़ें हैं जिनकी आपको जरूत है ज्या दोस्टों और इन्हीं सब चीज भाश ये बहुत कुछ है। द दोस्टों आज के कहने के से पज़ेंगे डौ से बातों को आपको ध्यान में र्खना है कि कॉमसे लोग आप से लोग अपसे इतना जलते हैं। कोilateral खुष्याद हो आप आप इजलते हैं दोस्टों ये बात आप अभी भी जानते होंगी। दो अगर आपको लगता है कि वह या व्यक्ति हमसे जलते हैं तो ढूसे आप दूर रहना क्या प्रयाशी동 difference यह क्या है after the summer our यह मनें और आपकी आर आप रहना के शोबलता लेंगे अगया कर सका ermi та विया सकते हैं दोसों सब से पहले आपको अपने बचाव के लिए अपने जुनकाल में इनौही बातों का दियान देना होगा। हम आप शुनकाल में इन पृद्धियों को मानना है कि हे प्रभु हम से यह गलति हुवी है आयंदा हम शे यह गलती नहीं होगी शबी गलतियों को आपको इश्वर की शामने मानने हैं और छमा प्रातना करना है दोस्तों इसको प्रांत आपको इश्वर से भी मांगना है कि अब हमारे जुनकाल से शुवी परिशानिया दूर कर दें अब आपके ही राश्ति पर चलेंगी दोस्तों एश्वर प्रातना आप शुभा शाम अपने जुनकाल पी करें और शादी दोस्तों आपको बता दें कि दुश्मन के कारत अपको हर्मान जी माने जाते हैं जे दोस्तों आपको बता दें जभालेश को glass कर दोस्तों इसानी दिश्बालनों को भालाँ वाले उन चर्ण वालेश कएम अधर 5 दोस्तों उनके हाथ में काले धालेश जरूर मंस दोस्तुश्माका की पहते हैं hard बहुत ही ज़्यादा महत्पुन उपाए होंगे इसको अगर आप दुश्मन से पचना चाहते हैं अगर आप चाहते हैं कि आयंदा आपकी जुनकाल में इसी सत्रु आई इने इसे सत्रु पेदा ही ना हो तो आपको बगवान शुनदेप के चरणों में जाना होगा बगवान निदेभ को आपको तेल चड़ाने होंगे जेदोस्तों शाथ हआत को बदे आदे कि बगवान शुन डेप आपको दोस्तों रोटी खिलाना होगा इन्षे डोसको पहुत जल्द आपके दुश्मनों का श्रवनाश होगा और आपकी जुनकाल में होने वाले सभी दुश्मनो कि दोसुं अपने जुनकाल में आप कितना भी धन अजित करें कितने भी आप शुकों को प्राप्त कर लें लेगे दोसों कभी भी अपनों के शामने उन्हें जाहिर ना करें व्हुण यही लोग होते हैं जो आपके शाथ तो अच्छे रहते हैं लेकिन दोस्टों पेचे करते रहें आने वाले कार्यों के सुचना किशी और व्यक्ति को बिल्कुल भी ना दें कि दोस्मन जलते जलते आपके उपर तांतर क्रियाएं भी चोड़ने लगते हैं तो दोस्मन कभी भी अपने कार्यों को उतना बखान ना करें जितना आप करते हैं जिया दोस्तों आज से अपने विडियो को एक लाइक ज़रू करें और शाह versch humble चैनल pagan के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लें वीडियो को लाइक करना ना भूलें धन्यवाद